Hello friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे मोतीलाल ओसवाल सर्विसेज लिमिटेड का और बात करेंगे इसके की हाईलाइट का, फिनेंशियल का, बिजनेस का और उससे बड़े जो इसके चार्ट पे जो लेवल है दोस्तों, वो लेवल जो है अभी बहुत ही अट्रैक्टिव लेवल है, जहां से मुझे लगता है आने वाले समय में आपको आराम से जो है आपको 20% से 25% का रिटर्न शॉर्ट टर्म में मिल सकता है। ये एक कंजर्वेटिव व्यू से मैं बता रहा हूँ, अदरवाइज अच्छा खासा रिटर्न भी मिल सकता है, ये मेरा मानना है। अदरवाइज देखा जाए तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसके फिनांस फिनेंशियल के। उसके पहले हम मैं चाहूँगा जो लोग नए हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। तो फिनेंशियल डिस्कस करने के पहले या इसका बेसिक डिस्कस करने के पहले, फंडामेंटल डिस्कस करने के पहले सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे इसका टेक्निकल चार्ट दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो लेवल है जिसपे ये क्लोजिंग दिया है वो आठ सौ अट्ठारह रुपये पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे क्लोजिंग दिया है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा था। तो इस चीज़ को देखते हुए मुझे लगता है कि आने वाले समय में इसमें अच्छा खासा जंप आने की संभावना है। और लेवल कौन सा होगा वो मैं बता रहा हूँ कि इसमें जो लेवल होगा जहाँ पे आपको इसको पकड़ना है, अभी आपको नहीं पकड़ना है, आपको पकड़ना है 829 के ऊपर। इस चीज़ को आप ध्यान रखिए, क्योंकि देखिए आपका ये है 829, मैं बता रहा हूँ ये एक लेवल जो मैंने आइडेंटिफाई किया है ये था आपका 20 मई का, ट्वेंटी सेवेंथ मई का, और एक लेवल ये बनता है 829 का ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त का। तो ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त और आपका ट्वेंटी सिक्स मई, तो मई आपका फिर जून, जुलाई, अगस्त, तो आपका करीब करीब 2-3 महीना हो गया जो कि इस लेवल पे जब क्लोजिंग दिया था, ये लेवल से इसने ड्रैग किया था और इस लेवल पे सपोर्ट लिया था। मतलब कौन सा लेवल, 754 पे। अगेन जो है इस लेवल को टच करने की कोशिश किया था, देखिए दो सौ उनतीस पे, और यहाँ पे मल्टीपल टाइम इसने क्या किया था, रजिस्टेंस लिया था, इसलिए मैं बता रहा हूँ दोस्तों। और फिर जो है ये ड्रैग किया था और ये जो लेवल है देखिए क्लोजिंग लेवल देखा जाए या इसका लो लेवल देखा जाए तो इस लेवल पे अभी सपोर्ट ले रहा है और यही लेवल जो है आपका सपोर्ट लेवल देखिए यहाँ पे बना था और यही लेवल जो है आज के डेट इसी के आसपास का लेवल जो है 775, 770 का जो लेवल है दोस्तों, वही लेवल जो है यहाँ पे सपोर्ट का काम किया था और यहाँ पे दो बार इसने जो है इस लेवल को टच किया था, एक बार इसने इस लेवल को टच किया था और ये था 721 का, और ये लेवल सबसे अट्रैक्टिव लेवल था। यहाँ पे यदि आपको मिल रहा था तो चूंकि इंटरडे में इसने जो है ये इस पे क्लोजिंग दिया था 750 का, और यही लेवल था जिस पे क्लोजिंग दिया था, ये सपोर्ट लेवल के आसपास इसने जो है क्लोजिंग दी थी। तो यहाँ पे ये शेयर पकड़ा जा सकता था जब ओपनिंग या इस लेवल से इस लेवल से इस लेवल को जब क्रॉस कर रहा था, यानी आपका 775 को, तब आप इसमें एक एंट्री बना सकते थे। और नेक्स्ट जो टारगेट इसमें जो बना था दोस्तों वो बना था इस लेवल को आप माने तो 848 का। तो 848 भी अपने आप में थोड़ा देर के लिए रेजिस्टेंस हो सकता है। यदि 848 यदि आप इस लेवल पे एंट्री करते हैं ट्वेंटी नाइन या थर्टी के अबव, तो आपको फर्स्ट टारगेट यदि इंट्राडे में मिलता है तो फोर्टी फोर्टी नाइन पे निकलिए और उसके ऊपर जब ट्रेड करना शुरू करता है या क्लोजिंग दे देता है फिफ्टी फिफ्टी थ्री के ऊपर, तो आप मान के चलिए कि ये लेवल हमारा अचीव हो जाएगा और यहाँ से जो है हमें फिर एक अच्छा मूव देखने को मिलेगा और ये लेवल होगा हमारा फिर 959 का। तो शॉर्ट टर्म में ये टारगेट मैं सारे लेवल इसलिए बताता हूँ दोस्तों क्योंकि आप यदि किस तरह के ट्रेडर हैं वो मुझे नहीं पता, आप इंटरडे हैं या शॉर्ट टर्म में या दो दिन के लिए प्ले कर रहे हैं, तो उस लेवल के अकॉर्डिंग जो है आप अपना मुनाफा वसूल कर सकते हैं। और मेरा मानना है कि हर टेन परसेंट पे जो है आपको उसी के अकॉर्डिंग दस परसेंट बीस परसेंट के अकॉर्डिंग जो है आपको मुनाफा वसूल करना चाहिए, ताकि आने वाले समय में आपका जो वोलेटिलिटी होती है उसको आप एब्जॉर्ब कर पाएँ। तो देखिए ये इस लेवल पे आप आता है 959 पे, तो नेक्स्ट टारगेट जो है यही लेवल होता है और 85 यदि इंटरडे में ही निकल जाता है तो फिर नेक्स्ट टारगेट आपका जो होता है thousand eighty five thousand thirty का नेक्स्ट लेवल होगा। और उसके बाद यदि आपका 1125 का लेवल क्रॉस होता है तो फिर 1180 और 1200 के लेवल देखने को मिलता है। और यहाँ से ये शेयर निकलता है दोस्तों, तो यहाँ से मान के चलिए आपको दो से तीन सौ का टारगेट मिल सकता है। और क्यों बोलूँगा, क्योंकि इसके बाद हम लोग थोड़ा फिनेंशियल देख लेंगे और इसका परफॉर्मेंस देख लेंगे, सी देख लेंगे, पी रेशियो देख लेंगे, ये सारे चीज़ें हम लोग देखेंगे आगे आने वाले जब मैं अभी अभी आगे बढ़ूंगा। अब बात कर लें यदि पास्ट परफॉर्मेंस का, तो देखिए इसमें चार्ट में देखिए पाँच सौ फाइव हंड्रेड फिफ्टी फोर का इसने जो है लो जो है बहुत दिनों तक इसने जो है five hundred fifty five hundred thirty के बीच जो है काफ़ी समय गुजारा था और उसके बाद ये लेवल बना था। तो यही लेवल जो था काफ़ी समय तक देखिए ये लेवल जो था सपोर्ट का लेवल यानी 600 का लेवल काफ़ी समय तक सपोर्ट बना हुआ था। तो देखिए ये शेयर 700 800 के नीचे जो है जाता भी है तो इस लेवल के नीचे ये वाला जो लेवल है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस का लेवल जो था 689 का, इसके नीचे मुझे नहीं लगता किसी भी शॉर्ट टर्म में ये शेयर इसके नीचे अभी जाने वाला है। क्योंकि देखिए अभी जो मार्केट में जो सिनेरियो चल रहा है उसमें जो लिक्विडिटी बहुत अच्छा है और इसमें जो है रिटेल का पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा है, तो वहाँ पे ये शेयर आने वाले समय में और भी अच्छा खासा अपमूव दिखा सकता है कि यदि एंजल ब्रोकिंग को देख लें और वो सारे शेयर भी अच्छा खासा अपमूव दिखा चुके हैं। और यहाँ पर देखें नेक्स्ट टारगेट जैसे यहाँ पर दिखता है तो विजिबल है 900 का टारगेट, लॉन्ग चार्ट पर देखते हैं, और उसके बाद 942 का टारगेट। तो सेम जो पैटर्न यहाँ फॉलो हुआ है देखिए वही पैटर्न दोहराया जाता है। फिर आपका बनेगा आपका 630 और जो जिस लेवल पे इसने जो है ट्वेल्व फोर्टी एट यदि वहाँ से निकलता है तो ट्वेल्व फोर्टी एट का एक टारगेट बनेगा यदि इस लेवल से निकल जाता है तो। तो ये टारगेट बनेगा। तो इन सब चार्ट को आप देख के अपना से जो है एक टारगेट बना सकते हैं, क्योंकि हमेशा चार्ट जो है बहुत कुछ बोलता है और बहुत कुछ आपको हिंट्स भी देता है। अब बात कर लेते हैं मोतीलाल ओसवाल का फिनेंशियल्स के बारे में। तो वहाँ देख लेते हैं कि क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखें दोस्तों तो की हाईलाइट्स हम लोग देख लेते हैं कि किसमें काम करती है। तो यहाँ पर देख ले दोस्तों, कैपिटल मार्केट में ये काम करती है मोतो मोतीलाल कैपिटल में, एसेट मैनेजमेंट और हाउसिंग फाइनेंस में और फंड बेस्ड इन्वेस्टमेंट में। और बात करें यहाँ पे जो उन्होंने एक्वायर किया है वो 2.15 लाख का क्लाइंट है इनके पास और Q one F Y twenty two में जो है इनका जो ग्रोथ हुआ था दोस्तों वो हुआ था वो hundred forty seven year in year basis पे। ये बहुत इंकरेजिंग है और ये बिजनेस इनका बहुत ही पैसा कमा के देने वाला है। ऐसा क्यों बोल रहे? देखिए आने वाले समय में जब बैंक में आपको कोई चीज़ें रख रहे हैं तो आप पैसा रख रहे हैं तो उसमें ज़्यादा रिटर्न नहीं मिल रहा है, तो लोग अब अट्रैक्ट हो रहे हैं SHARE MARKET की तरफ। तो ये शेयर जो ब्रोकिंग कंपनी है, ब्रोकरेज हाउसेस हैं, उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है। रिटेल का जब पार्टिसिपेशन पे बनेगा तो बहुत फ़ायदा होगा। और यहाँ पर देखिए ए डी टी ओ ग्रे जो है इनका जो हुआ है hundred four percent year in year basis पे, और डिस्ट्रीब्यूशन ए यू में देखा जाए तो वो हुआ है थर्टी सेवन परसेंट का growth year in year basis. Online business contribution जो है, रिटेल वॉल्यूम जो है एक्सेलरेट हुआ सेवेंटी परसेंट, स्ट्रॉन्ग लिक्विडिटी है, पेरेंट बैलेंस शीट है with unutilized banking licence of 18.5 billion rupees and cash of 7.9 billion rupees. वहीं पे एसेट मैनेजमेंट का जो इनका काम है 35% ईयर एंड ईयर ग्रोथ दिखाया है। एएमसी देखा जाए तो वहाँ पे 91% का ईयर एंड ईयर ग्रोथ था, कमिटमेंट था investment P and R E एवं टिल डेट स्टैंड कितना 69 बिलियन रुपीज पे। और वहीं पर लॉन्च किया है I B E F four with target size of 40 billion rupees. Wealth AUM देखा जाए 288 बिलियन का है और 62% जो है ईयर एंड ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिला है और 23% ईयर, ईयर एंड ईयर सेल्स पे नेट सेल जो है ग्रो हुआ है। हाउसिंग फिनांस में जो ये काम करती है वहाँ पर देखा जाए तो इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन जो है, डिस्ट्रीब्यूशन डिसबर्समेंट जो है वो जो है बढ़ा है, 910 मिलियन में पहुँच गया है क्यू वन ट्वेंटी टू में। और बात करें एक्सपेंड सेल्स फोर्स जो है 90 plus people in Q one twenty two to twenty two. और देखा जाए NIM expanded by sixty six B P S year in year पे। और बात करें सी ऑफ रिडक्शन जो है eight point six percent, strong liquidity है, बैलेंस शीट है और ये सारी चीज़ें हैं। और फंड बेस्ड इन्वेस्टमेंट जो किया है इन्होंने तो, तो पॉइंट नाइन बिलियन है। और ये देखा जाए टोटल इक्विटी इन्वेस्टमेंट जो इंक्लूड हो रहा है वो थर्टी टू बिलियन रुपीज़ का seventy two percent year in year basis पे ग्रोथ है। और cumulated X I R R of twenty eight percent रहा है P by R E investment में। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों बहुत ही इंकरेजिंग है। और बात कर ले वहाँ पे ग्रुप आर ओ ई का, मोतीलाल फाइनेंस का कॉन्सोलिडेटेड देखा जाए तो 23% और एम सर्विसेज का। और सेगमेंट वाइज आरओई देखा जाए तो वो चीज़ें हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए कैपिटल मार्केट, यहाँ पर देखिए 119, एसेट मैनेजमेंट 145, housing 4%, fund based 14%, कितना क्यू वन में। अब बात करें तुलना कर लीजिए तो यहाँ पे 18% बढ़ा था, यहाँ पे one, one hundred fourteen forty percent, यहाँ पे twelve percent, seventy four percent था, हंड्रेड नाइनटीन हो गया, फाइव परसेंट जंप हुआ था हाउसिंग फाइनेंस में, फोर परसेंट है, और यहाँ पर thirty three percent, seventy percent है और सिक्सटी सिक्स परसेंट और एन डब्ल्यू ई स्टैंड कर रहा है। ये सारी चीज़ें था। और ये तो हमने की हाईलाइट्स देख लिया। अब रिवेन्यू ट्रेंड देखते हैं दोस्तों, वहाँ पे देखें तो सी ए जी आर जो इनका रहा है पाँच सालों का देखा जाए तो ये 19% के सी ए जी आर से इनका रिवेन्यू बढ़ा है। प्रॉफिटेबिलिटी देखा जाए तो वहाँ पर ट्रेंड देखिए तो अच्छा खासा प्रॉफिट जो है 21 में 81, जो कि अभी क्यू वन में जो इन्होंने प्लेस किया है 2.2 का। और बात करें कैपिटल मार्केट में तो वहाँ पर देखा जाए तो दोस्तों अच्छा खासा जो है इनका जो कैपिटल मार्केट है वो ग्रो करा है 53% इस समय जो है। तो कैपिटल मार्केट को ज़्यादा ध्यान में रखिए, वो चीज़ें इनको अच्छा खासा प्रॉफिट दिलाएंगी। और एसेट मैनेजमेंट देखा जाए थर्ट यहाँ पर देखा जाए ये 39% है फंड बेस्ड जो इन्होंने काम किया है। तो कैपिटल मार्केट जो है इनको अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करके देगा आने वाले समय में। वहीं पर बात करें एएमसी जो है वो sixty one percent, twenty one percent grow हुआ है। सी और वेल्थ ए देखा जाए तो वहाँ पे 26% रहा था, था और डीपी देखा जाए 27%, डिस्ट्रीब्यूशन देखा जाए तो 31%। बात किया जाए नेटवर्थ ट्रेंड का तो इनका ट्रेंड जो है पॉजिटिव रहा है, अच्छा खासा जो है बढ़ोतरी देखने को मिला है। 66% जो है म्यूचुअल फंड अल्टरनेट्स हैं और पी प्लस आर ई जो है 29% है। इक्विटीज और शेयर जो है 59%, अभी जो है 66% है। तो जो कि अब बात कर लें इनका ग्रोथ और ड्राइवर का, तो इनका ग्रोथ कौन सा ड्राइव, कौन इसको ड्राइव कर रहा है ग्रोथ में, तो सबसे ज़्यादा जो ब्रोकिंग सर्विस है तो वहाँ पे 15% प्राइम ब्रोकर एक्वायर्ड किए इन्होंने। स्ट्रॉन्ग पाइपलाइन है, बैंक के साथ टाई अप कर रहे हैं थ्री इन वन अकाउंट के लिए। टोटल एम्प्लॉय बेस इनका 5000 का है और distribution business aiming big insurance company के साथ। और एसेट मैनेजमेंट देखा जाए तो ट्रांजैक्शन नेट इनफ्लो है। और बात करें स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स टू या ट्रांजैक्शन एस आई पी जो है वो अच्छा खासा बढ़ा है। आर ओ ई देखा जाए तो वो भी 23% पे अभी क्वार्टर वन में स्टैंड कर रहा है, जो कि लास्ट यदि देखा जाए क्यू वन में मतलब 21 का पूरे फाइनेंशियल ईयर का 38% का पे था, जो कि बहुत ही अच्छा है। और ये हाउसिंग फाइनेंस में भी अच्छा खासा ग्रो इनका दिख रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो थी आने वाले समय में अच्छा खासा रोल प्ले करेंगी। ये इन सब चीज़ों को लगता है कि आने वाले समय में जो मैंने अभी ये सारी चीज़ें डिस्कस की ये अचीव, अचीव हो सकता है।
और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इसके पहले बात किया जाए तो ये मोतीलाल ओसवाल आराम से ग्यारह सौ रुपये में ट्रेड कर रहा था, तो वो लेवल अभी आने वाला समय फिर से रिकवर हो जाएगा। और यहाँ से आपको रिस्क नहीं है दोस्तों, इसलिए मैं इसको डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से आप स्टॉप लॉस ले लेते हैं सेवन फोर फोर नाइन का, तो आपको यहाँ से तीन सौ से चार सौ का प्रॉफिट मिल सकता है और आपका स्टॉप लॉस होगा वो पचास साठ रुपये नीचे या सत्तर रुपये नीचे रख सकते हैं, लेकिन टारगेट जो है आप यहाँ से थ्री से फोर टाइम रख सकते हैं अपने स्टॉप लॉस के अकॉर्डिंग। तो ये कैसा लगा वीडियो वो मुझे बताइएगा, और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं मोटिवेट हो जाऊँ और अच्छे वीडियो आपके लिए लेके आऊँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।